नमस्कार दोस्तों तो बहुत बड़ी खबर है। एक्चुअली में TATA Power को कोई ज़्यादा बड़ा नुकसान नहीं हुआ, पर ADANI POWER के लिए बहुत बड़ी खुशी खबरी है। क्यों? कि एक प्ली की थी उन्होंने, क्या कहा था TATA Power ने कि डायरेक्ट प्रोजेक्ट दे दिया गया ADANI POWER को सात हज़ार करोड़ रुपए का विदाउट बिडिंग, तो यह फिजिबल नहीं होना चाहिए। एक्चुअल वर्ल्ड में तो फिजिबल नहीं होना चाहिए, पर इंडिया में ये चीज़ें फिजिबल हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें सपोर्ट की जाती हैं, कुछ कंपनीज को कुछ नहीं की जाती है, वो अपना अपना प्रोस्पेक्ट हो सकता है। पर लॉ के अगेंस्ट क्या कहा गया, लॉ के अगेंस्ट ये बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट इसके खिलाफ अब सुप्रीम कोर्ट जाने की तैयारी कर रहा है TATA Power. तो पूरा मामला क्या है ये जान लेते हैं। जो एपलेट ट्रिब्यूनल होती है इलेक्ट्रिसिटी की, एपटेल करके, उसने क्या कहा है, महाराष्ट्र पावर ने जो दिया है सात हजार करोड़ का ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट, वो ठीक है ADANI POWER को नॉमिनेशन बेसिस पे रिजेक्ट कर दिया। प्ली प्ली किसने की थी, TATA Power ने की थी कि ऐसा नहीं होना चाहिए, इसके लिए बिडिंग होनी चाहिए, सिंपल सी बात है। तो उन्होंने कहा कि पर ये सही है, ये एक्चुअली में सेक्शन 62 जो है उसके अंदर बिल्कुल ठीक है, वो दे सकते हैं, जिसको मर्जी चाहे प्रोजेक्ट दे सकते हैं, इसमें कोई पंगा नहीं है, वो चाहे हायर प्राइस पे दे लोअर प्राइस पे दे, वो उनकी मर्जी है। कुछ ऐसा सा कमेंट करा है इस ट्रिब्यूनल ने, मतलब आपको पता ही है देश में ट्रिब्यूनल्स का हाल क्या है एक्चुअली में। तो TATA Power ने क्या कहा है अब उसके बाद कि हम सुप्रीम कोर्ट मूव करेंगे, सुप्रीम कोर्ट मूव करेंगे वो एपटेल के डिसीजन के अगेंस्ट। तो इससे फायदा अभी के लिए ADANI POWER के लिए फायदा है एक्चुअली में, ADANI POWER के उसमें आया है फेवर में रिजल्ट, तो उनको फायदा है। TATA Power को कोई नुकसान नहीं है क्योंकि प्रोजेक्ट तो पहले भी नहीं मिला था। अगर ये प्रोजेक्ट मिल जाता TATA Power को, मतलब अगर ट्रिब्यूनल कुछ कर देता तो फायदा होता, तो TATA Power को ज़्यादा कुछ नुकसान है नहीं, पर ADANI POWER के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है। तो जो ऑपरेटर ADANI POWER में गेम खेल रहे हैं उन्हें एक और बूस्ट मिलेगा इस खबर से, और वो और ऊपर ले जाने की कोशिश करेंगे अभी स्टॉक को। मैं पहले बता चुका हूँ, 120 पे भी बताया था आप लोगों को कि फ़ायदा उठाइए इस बात का, ऊपर ले जाएंगे वो 140-50 तक, तो उस चीज़ का फ़ायदा उठाइए। बट हाँ, स्टडी करके इन्वेस्ट कीजिए, मेरे कहने पे नहीं। धन्यवाद, thank you.